क्या आप भी अपने लाइफ में हमेशा खुद को प्रूव करने पर लगे रहते हैं? अगर हाँ तो आप बंद कर दीजी, अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने लाइफ की गलत पटड़ी पर जा रहे हैं जी हाँ दोस्तों मैं हूँ वसंद्रा और आप सभी का येस टीवी में स्वागत है दोस्तों आज मैं इसी टोपिक पर आप से बात करने वाली हूँ कि हम अकसर अपने लाइफ में खुद को प्रूव करने में ही रह जाते हैं हम हमीशा यही सोचते हैं कि अगर हम अच्छी हैं तो हमें सामने वाले को ये जताना जरूरी हो जाता है कि हाँ हम अच्छे हैं किसी ने क्या खूब कहा है हमीशा आप लाइफ में अच्छा इंसान बनिये लेकिन ये साबित करने के लिए अपना समय बरबाद मत कीजे और इसी चीज का एक एक्सपेरिमेंट करने के लिए एक बार की बात में आपको बताऊंगी कि कुछ हुआ है इस तरीके से था बहुत सारे कुटों के बीच में एक चीते को बिठा दिया था और उनकी रेस लगवा दी थी अब रेस स्टार्ट हुए सारे के सारे डोक्स भाग गए लेकिन वो चीता वहीं बैठा रहा जी हाँ दोस्तों इसका यही मतलब है इससे हम यही समझ सकते हैं कि हमेशा हर जगा खुद को प्रूफ करना जुरूरी नहीं होता है और कहीं पर अपना खुद को प्रूफ करना अपनी इंसल्ट ही होती है इस तरीकी से जब हम पे जानते हैं कि हम सही हैं हम राइट है तो हम क्यों खुद को प्रूफ करने पर लगे रहते हैं क्यों इससे चीज में अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं क्यों हम यह नहीं सोचते हैं कि इस से भे बैस्ट बनने के लिए कि उन्ह WAY किया जाए इंस्टेड उफ विस्टिंग आर टाइम इंप्रूविंग आर सिर्फ हमारे जिंदगी में ऐसा ही होता है आज के टाइम में अगर मालो कोई चीज हो जाए जहां पर यह बात सावित करने हो कि कौन बैस्ट है हां माना हमेशा बैस्ट रही है हर चीज में पार्टिसिपेट कि अपना तोर बनाने की चाह में कि मुझे करके दिखाना है उस चीज में क्यों अपना टाइम वेस्ट करना हम प्रूव करते ही रह जाएंगे और जिंदगी बहुत आगे निकल जाएगी दोस्तों जिंदगी का महत्व समझे अपना टाइम सही जगर यूटिलाइज जिंदगी बदल सकता है कि stop proving yourself unnecessarily आपको समझा गया हो अगर हां तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और आपके क्या राए हैं ये भी हमें देते रहिए और ऐसे ही और वीडियोज देखते रहिए सिर्फ और सिर्फ येस टेवी पर थैंक्स फर वचिंग